नमस्कार में दिव्य स्वागत है आपका अचकिस रोजगार समाचार में कंबाइन ग्रेजुएट लेवल भरति एक्जामिनेशन दोहजा चॉबस के लिए ODSS टाफ सिलेक्शन कमीशन के तरब से भरती निकाली गई है यह भरतिकुल 83 पदों पर निकाली गई है इन पदों पर भरती के लिए आविदन प्रक्रिया 3 जनवरी दोहजा चॉबस से ही शुरू होने वाले थे लेकिन अब इससे बढ़ाकर 10 जनवरी दोहजा चॉबस कर दिया गया है वहीं आविदन करने के अंतिम तारीक 12 फरवरी दोहजा चॉबस निर्धारित की गई है हाला कि रजिस्ट्रेशन आप 9 फरवरी दोहजा चॉबस तक ही कर सकते हैं एक चुक मिद्वार इसके अधिकारिक वेबसाइट www.osse.gov.in पर जाकर आविदन कर सकते हैं जरी अब बात करते हैं इस भरती के लिए उमिद्वारों के सैक्षनिक योगता के बारे में तो इस भरती के लिए आविदन करने वाले उमिद्वारों को जरूरी है कि उन्होंने किसी भी मानिता प्राप्त बोर्ड से या संस्थान से या विस्विद्याले से किसी भी विसाय में 10 भी, 12 या असनातक तकी सिक्षा हासिल की हो इसमें पत के मुताबिक असनातक डिग्री, इंजिनियरिंग की डिग्री, डिपलोमा, बी फार्मेसी, डिग्री के साथ PGDCA या अन्य निर्धारित योगिताएं पद के मुताबिक हांसिल की हो आई अब जानते हैं कि आखिर इन पदों पर भर्दी के लिए आविदन करने वाले उमिद्वारों की क्या आयू सीमा होनी चाहिए तो इसके लिए अमिद्वारों की नियुनतम आयू सीमा 21 वर्ष और अधिकतम आयू सीमा 38 वर्ष होनी चाहिए हालां कि जो अमिद्वार अपना संबंद आरक्षित वर्ग से रखते हैं उन्हें आयू सीमा में छूट दिये जाएंगे आई अब जानते हैं उमिद्वारों के चैन प्रक्रिया के बारे में तो इस भर्ती में उमिद्वारों का चैन करने के लिए परिक्षायत तीन लेवल में आउजित होंगी जिसमें सबसे पहले प्रारंभिक परिक्ष उसके बाद मुख्य लिखित परिक्ष और आखरी में प्रमान पत्र सत्यापन होंगे आई अब आखरी में हम बात करते हों में द्वारों द्वारा इस भरती के लिए आविधन प्रक्रिया के बारे में नेकिन उससे पहले एक बार इसके आधिकारिक वेबसाइट पर भरती से जुरी आधिक जानकारी जरूर ले लें। आधिकारिक वेबसाइट का लिंक हमने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। उसके बाद आदिकारिक वेबसाइट के होम पेज पर जाए, यहां आते ही ओनलाइन आवेदन के लिंक पर क्लिक करें, यहां क्लिक करते ही आपको OSSE CGL भरती लिंक 24 मिल जाएंगे, इस पर क्लिक करके खुद को रजिस्टरेट कर ले, फिर रजिस्टरेशन की प्रक्रिया पू आज के लिए फिलाल इतना ही, हमारे साथ बने रने के लिए आपका धन्यवाद